आइसक्रीम, और वो भी बिना चीनी के। जी हाँ, आज हम बिना चीनी के देसी गाय के दूध का आइसक्रीम बनाएंगे, जो कि इसे आप healthy आइसक्रीम भी कह सकते हो। आइसक्रीम और ऊपर से हेल्थी, जी हाँ बिल्कुल। देसी गाय का दूध ए टू Cow Milk, जो कि बहुत ही सेहतमंद होता है, उसी की हम आइसक्रीम बनाएंगे।
नमस्ते दोस्तों, रोज नई रेसिपी के लिए Parul Bhanushali चैनल को सब्सक्राइब,
बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यहाँ पर हम एकदम गाढ़ा गाढ़ा दूध बनाने के लिए मैंने देसी गाय का दूध का यूज़ किया है, जो कि बहुत सारे गुणों का भंडार होता है। आप अपने घर पर जो भी दूध यूज़ करते हो उससे भी ये रेसिपी बना सकते हो। अब दूध को गाढ़ा करने के लिए मैंने मान लीजिए वन फोर्थ कप के जितने भी भीगे हुए काजू, वन फोर्थ कप के जितना भीगा हुआ पिस्ता और वन फोर्थ कप के जितना ही मैंने खसखस, जिसे हम पॉपी सीड्स कहते हैं, वो लिया है। और वन फोर्थ कप के जितना ही मैंने बादाम को भिगो कर लिया है और वन फोर्थ कप के जितना ही मगज तरी के बीज, दो साबुत हरी इलायची। ये नेचुरल ड्राई फ्रूट्स ही हमारे दूध को एकदम गाढ़ा और एकदम जैसे कि मिठास वाला कर देंगे। ना कोई केमिकल, ना कोई कॉर्नफ्लोर की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसमें जो भी ड्राई फ्रूट आपको कम पसंद हो उसे कम ज़्यादा भी ले सकते हो। सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने आधे घंटे पहले पानी में धोकर भिगो कर रखा था, उसकी अच्छे से हमने पेस्ट कर लिए। आप देख सकते हो कि नेचुरल जो ड्राई फ्रूट की पेस्ट है ना, वही ये पतले वाले दूध को एकदम गाढ़ा कर देगी। मिक्सर के जार में थोड़ी सी पेस्ट रह गई थी, तो उसके लिए हम फिर से हमारा ये दूध जो है ना वो मिक्सर के जार में लेकर इसमें मिक्स करके वो ऐड कर देंगे, क्योंकि बहुत ही गाढ़ी हो जाती है ड्राई फ्रूट की पेस्ट। और धीमी आंच पर ये दूध को हम गाढ़ा होने तक पकने रख देंगे। ये दूध जल्दी से ही गाढ़ा हो जाता है, क्योंकि सारे जो ड्राई फ्रूट है ना वो पकते वक्त जल्दी से एकदम थिक होना शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर ये सारे जो मैंने ड्राई फ्रूट लिए हैं ना, उसमें से कोई आपको एक आध कम ज़्यादा करना है तो वो भी कर सकते हो आप। और देखिए दूध एकदम अच्छी मात्रा में कम हो चुका है, मतलब कि गाढ़ा हो चुका है। अब मिठास के लिए मैंने यहाँ पर धागे वाली मिश्री ले ली है। आप देसी खांड का भी उपयोग कर सकते हो। मिश्री जो है हमारे शरीर को ठंडक भी देती है और साथ में ताकत भी देती है। आप नॉर्मल चीनी का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने सिर्फ दो ही टुकड़े लिए हैं मिठास के लिए। आगे हम देखेंगे इसके लिए मैं और क्या चीज़ यूज़ करने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पर और भी गाढ़ा हमारा दूध तैयार हो चुका है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना, दूध और भी गाढ़ा हो जाएगा दोस्तों।
अब यहाँ पर ये हमारा परफेक्टली गाढ़ा दूध तैयार हो रहा है। इससे हमारी जो आइसक्रीम है ना बहुत ही बढ़िया बन जाएगी दोस्तों, और एकदम नेचुरल इसका टेस्ट भी हमें मिलेगा। और दूध जब पकता है तो उसमें से मावे वाली खुशबू भी आ जाती है।
आज की ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करिए और एक लाइक कर दीजिए। आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। और देखिए, बातों ही बातों में हमारा दूध कितना गाढ़ा हो चुका है। अब ये दूध एकदम गाढ़ा तो हो चुका है और ठंडा भी हो चुका है। तो इसे रख देते हैं साइड में। मैंने यहाँ पर एक कप के जितना ताज़े आम का पल्प लिया है। यहाँ पर हम ताज़े आम के पल्प को छोटे वाले मिक्सर के जार में पीस लेंगे बिना चीनी, बिना पानी के। आप इसे ज़्यादा मीठा बनाना चाहते हो तो थोड़ी सी चीनी या मिश्री का यूज़ कर सकते हो। जो हमने गाढ़ा दूध बनाया था वो मान लीजिए मैंने दो कप के आसपास लिया है और इसे फिर से मिक्सर में पीस के हमने पेपर कप के अंदर इसे भर देना है। पेपर कप आजकल सब जगह पर अवेलेबल होते हैं। ऊपर से हमने इसे एल्यूमिनियम फॉइल के साथ कवर कर लेना है। मेरे पास कुछ बड़ी वाली चॉकलेट्स के जो रैपर्स आते हैं ना, वो भी थे, तो मैंने उससे भी इसे कवर कर दिया है। कवर करने के बाद हम नाइफ से इसे थोड़ा सा छेद कर देंगे और इसके अंदर आइसक्रीम स्टिक को आराम से अरेंज कर देंगे। और अब दूसरा फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर लिया है स्ट्रॉबेरी। ताज़ी वाली स्ट्रॉबेरी को हम कैसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं वो भी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है और स्ट्रॉबेरी क्रश हम कैसे घर पर बना सकते हैं वो भी मैंने शेयर कर दिया। ये दोनों को मैंने मिक्सर में पीस लिया है और यहाँ पर हमने दो कप के जितना गाढ़ा वाला दूध इसके अंदर ऐड कर दिया है। कोई कलर नहीं, कोई एसेंस नहीं, दो अलग फ्लेवर और एकदम नेचुरल फ्लेवर्स की हमने आइसक्रीम तैयार कर ली है। इसे हम टोटली सात से आठ घंटे या फिर आप इसे ओवरनाइट के लिए भी फ्रिज में रख सकते हो। इसे फ्रिज में रखने के बाद सिर्फ हमें हल्के हाथों से ही इसे खोलना है और नेचुरल हमारी आइसक्रीम हमें मिल जाएगी बिना आइस क्रिस्टल और एकदम परफेक्टली फ्लेवरफुल वाली। दोस्तों, अगर ये सारा जो मेजरमेंट आप फॉलो करोगे ना तो आपकी भी आइसक्रीम एकदम परफेक्ट बनेगी। तो जल्द मिलेंगे और नई रेसिपी के साथ।